कि नमस्कार साथियों संसथ का यह सत्र अत्यनत महत्वपून है कि देश आज़ादी के अम्रीथ महोत्षो मना रहा है ये कि हिंद तान में कि छारों दिशाओं में से कि इस आज़ादी के अम्रीथ महोत्षो के निमित करके रचनातमक को सकारातमक जन हित के लिए राष्ट हित के लिए सामान्य नागरिक अनेक कारिकम कर रहे हैं कदम उठा रहे हैं और आजहदी के दिवानों ने जो सपने देखे थे उन सपनों को पूरा करने के लिए सामान्य नागरिक भी इस देश का अपना कोईन कोई दाईत्व निभाने का प्रयास कर रहा है यह खबरें यह अपने आप में भारत के उजबल भविश्य के लिए शुप संकेत है कल हमने देखा है पिछले दिनों संविधान दिवस भी नए संकल्प के साथ संविधान के स्पिरिट को चरितार्थ करने के लिए हर किसी के दाईत्व के समन्द में पूरे देश ने एक संकल्प किया है इन सब के परिपेख्ष में हम चाहेंगे देश भी चाहेगा देश का हर सामान्य नागरिक चाहेगा कि भारत का संसत का यह सत्र और आगे नवाने आज़ वाले भी सत्र आज़ादी के दिवानों की जो भावनाएं थी जो स्पिरीट था आज़ादी के अम्रुत महुत्सव का जो स्पिरीट है उस्पिरीट के अनुकूल संसद भी देश हित में चर्चाएं करें देश की प्रगति के लिए रास्ते खोजें देश की प्रगति के लिए नए उपाय खोजें और इसके लिए यह सत्र कि बहुत ही विचारों की सम्रुद्धि वाला दूर्गामी प्रभाव पैदा करने वाले सकारात्पग निर्णवा वाला बने कि मैं आशा करता हूं कि भविश्य मैं संसद को कैसा चलाया कितना अच्छा कॉंट्रिबिशन किया उस तराजू पर तोला जाए नकी किसने कितना जोड लगा करके संसाथ के सत्र को रोक दिया यह मांदन नहीं हो सकता है मांदन यह होगा कि संसद मैं कितने घंटे काम हुआ कितना सकारत्वक काम हुआ हम चाहते हैं कि सरकार कि हर विशय पर चर्चा करने के लिए त्यार है कि खुली चर्चा करने के लिए त्यार है कि सरकार हर सवाल का जवाब देने के लिए त्यार है और आज हादिक अम्रुत महुत्सव में हम यह भी चाहेंगे कि संसद में सवाल भी हो संसाद में शांती भी हो हम चाहते हैं संसद में कि सरकार के खिलाब कि सरकार की नीतियों के खिलाब कि जितनी आवाद प्रकर होनी चाहिए हो लेकिन संसद की गरीमा स्पीकर की गरीमा चैर की गरीमा इस सब के विशह में हम वह आचरन करें जो आने वाले दिनों में देश की युआ पीडियू को काम आए पिछले सत्र के बाद कोरोना की विकर्ट परिस्तिती में भी देश्ट ने सौ करोर से अधीक डोजीच कोरोना वैक्सिन और अब हम देड़ सो करोर की तरफ तेजी से आगे बढ़ रहे हैं थि नए वयरियंक की खब्र हमें और शतर करती हैं और सजग करती है अब समसेट के सभी साथियों को भी तो शतर रहने के लिए प्रार्ष्णा करता हूं आप सबी शाथियों को भी सब रहने के प्रार्थना करता हूँ क्योंकि आप सब का उत् никак स्वास्त देशा सवास्त्य। संक्ट के घड़ी में हमारी प्रास्पीट्टा है। अधिक देश के 80 करोर से अधिक नागरिकों को इस करोणा काल संक्ट के में और अधिक तकलीफ नहों sum लिए प्रधान मंत्री गरीप पिल्याण योजना से अनाच मुट्ट में देनी की योजना चल रही है अब इसे मार्च 2022 तक समय आगे कर दिया गया है करिब 2,60,000 करोड रुपी की लागत से 80 करोड से अधिक देश वासियों को गरीप के घर का चूला जलता रहे इसकी चिंतागी गई है मैं आशा करता हूं कि इस सत्र में देश वित के निर्णे हम तेजी से करें मिल जुल करके करें सामान इमानवी की आशा अपेक्षाव को पूर्ण करने वाले करें ऐसी मेरी अपेक्षा है बहुत बहुत धन्यवाद